Hello everyone, welcome back to my new video. तो जी आज की हमारी वीडियो है छोटी छोटी कतरन्स होती है, लेफ़्ट क्लॉथ्स होते हैं, उनके यूज़ recycling को लेकर। तो चलिए जी करते हैं स्टार्ट। तो फ्रेंड्स इस तरह एक छोटा सा पीस है। अक्सर हमारे जो कपड़े होते हैं या छोटे छोटे पीस होते हैं पड़े घर में, या हम जो अपने सूट वगैरह सिलाते हैं तो उनमें कोई पीस आधा मीटर या आधा मीटर से कम बच जाता है, तो हम उनका इस तरह यूज़ कर सकते हैं। तो जी मैंने एक प्लास्टिक का कंटेनर लिया है। अक्सर हमारे घर में फूड वगैरह की, खाने पीने की इस तरह की कंटेनर में आजकल चीज़ें आने लगी हैं, तो काफ़ी सुंदर होते हैं, उनको फेंकने का मन नहीं होता। तो उनके ये वाला पहला हमारा आइडिया है जी भी उनका कवर किस तरह बनाए। इनका कवर बनाकर हम इनको अपने डिफरेंट डिफरेंट तरीके से इनको यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले जी सर्कल लगाना काफ़ी ईजी है। तो ये कंटेनर है वो है गोल है, तो सर्कल उसके लिए हम उससे क्या करेंगे, कवर बनाने के लिए पहले वो ढक्कन लेंगे तो उसको ऊपर रखेंगे, कपड़ेंगे, कपड़े के ऊपर रखेंगे और उस पर उससे ढक्कन से हमने छः या सात इंच वध कपड़ा लेना है, ताकि हम मतलब इसको जब फोल्ड बनाकर नेफा लें तो ये हमारा फिट फिट आए। तो ये देखिए जी कुछ इस तरह की मेज़रमेंट मेरी हो चुकी है और सर्कल बनाना काफ़ी ईजी है। कोई भी घर की प्लेट है बड़ी वो आप ले सकते हैं, थाल है, थाली है। तो जी अब ढक्कन का कवर का हमने कपड़ा काट लिया। अब है जो अंदर का कंटेनर है तो वो उसके लिए हमने इस तरह कपड़े को ना अंदाजे से देखना है कि अंदर की तरफ फोल्ड कर कर कि हमने कितना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये सबसे बेस्ट तरीका है अगर हम कोई चीज़ का मतलब कवर बना बनाएंगे तो। तो जी इस तरह अब ढक्कन का काट लिया था, अब ये अंदर वाले पार्ट का हम कवर बनाएंगे। तो ये भी इस तरह ही सेम प्रोसेस से राउंड में ही कटेगा, बस हमने एक्स्ट्रा लेना है जितना मैंने स्टार्टिंग में आपको दिखाया अंदर की तरफ टक करके भी उतना एक्स्ट्रा, और वैसा ही हमने सारा सर्कल कंप्लीट करना है। अब जी बारी आती है मशीन की तरफ। तो इधर हमने बनाना है नेफा, क्योंकि नेफे में हमने नाड़ा या पतला वाला ज़ीरो नंबर का लास्टिक होता है, बिल्कुल बारीक वाला वो डालेंगे, या फिर हम कोई भी नाड़ा या डोरी हमारे पास है वो डालेंगे। तो हमने जी बस थोड़ा थोड़ा इस तरह फोल्ड कर कर नेफा बनाना है। नेफा होता है जी जैसे सलवार या प्लाजो वगैरह का होता है जिसमें कि नाड़ा या लास्टिक डलता है, उसी तरह का ही हमने नेफा बनाना है। तो काफ़ी इजी है जी, इस तरह बस फोल्ड करते जाएंगे और हमारा ये नेफा बन जाएगा। और लास्ट में थोड़ा सा स्पेस छोड़ देंगे जहाँ से हमने सेफ्टी पिन से या कोई किसी भी चीज़ से हम ये इजीली इसमें नाड़ा, डोरी या लास्टिक डाल सकें। तो काफ़ी इजी है जी ये बनाना। कोई भी मतलब कंटेनर का अगर कवर बनाना चाहते हो तो इस तरह हम इजीली बना सकते हैं। तो ये हो गया जी सारा राउंड कंप्लीट, थोड़ी सी स्पेस छोड़ दी है। और अब दूसरा दूसरा का भी इसी तरह ही सेम बस नेफा बनाना है और इस तरह स्टिच करते जाना है। तो ये देखिए जी बिल्कुल बारीक वाला लास्टिक है, काफ़ी सस्ता मार्केट में आता है ये। तो अब इसको आ, हम इस तरह डाल देंगे। कोई भी पिन ले लीजिए, सेफ्टी पिन या हेयर पिन वगैरह, तो उससे इजीली ये डल जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसको सारे राउंड को कंप्लीट करके अभी हमने इसको नोट नहीं लगाना, कंटेनर में डालकर देखेंगे कितनी की ज़रूरत है, आ, उतना ही हम इसको कसकर नोट लगा देंगे। और फ्रेंड्स ये वाली चीज़ है, कपड़े से बनाएंगे तो वॉशेबल होएगी, जब मर्जी हम इसको वॉश कर सकते हैं उतार कर। तो जी आज ये मैं बनाने जा रही हूँ, जैसे ये कंटेनर सिंपल था बट हम इसको चपाती तौर के तौर पे हम इसको यूज़ कर सकते हैं, या आप जैसे <clears throat> छोटा मोटा सामान भी रख सकते हैं, या जैसे कान्हा जी की, कृष्णा जी की ड्रेस वगैरह के लिए बनाना चाहते हैं तो भी मतलब इसको यूज़ कर सकते हैं। वो आपने देखना है, आपने इसको किसके अकॉर्डिंग यूज़ करना है। तो अब जी हम ढक्कन का भी बस इस तरह दोनों का नेफा बना लिया था, लास्टिक डालना है, एक सेकंड में ये हमारा लास्टिक डल जाता है। तो फ्रेंड्स कोई भी काम अगर हम मेज़रमेंट से करते हैं तो ये हमारा बिल्कुल गलत नहीं जाता, सेम साइज में चीज़ काटी हुई का नाप बिल्कुल और चीज़ बिल्कुल फिट फिट आती है। तो ये भी बस जी सेम प्रोसेस से इससे ढक्कन के अंदर रखा है और पूरा कसकर इसको नोट लगा देंगे। और जब इसको वॉश करना होएगा तो नोट उतार कर आप इसको वॉश कर सकते हैं। तो आप इस तरह कोई भी कपड़े से ये कवर इन कंटेनर के काफ़ी सारे हमारे किचन में कंटेनर आते हैं जी खाने पीने के, तो उनका रीयूज़ recycling हो जाता है और एक अच्छी सी चीज़ बन जाती है। तो जी देखिए फाइनल लुक इसका ये है, नीचे वाला पार्ट इसका और ये ऊपर का ढक्कन, तो दोनों पे हमने बना दिया है। तो ये हमारा एक तरह का चपाती बॉक्स बनकर रेडी हो जाता है। हमारा इसमें कुछ नहीं लगा फ्रेंड्स, बस दो या तीन रुपए का एक इलास्टिक ज़रूर हमने इसमें लगाया है। और कपड़ा हम इसमें कोई भी फटा पुराना बचा हुआ कपड़ा घर में से इस यूज़ कर सकते हैं। आप इस तरह दो चार कंटेनर बना कर रखेंगे तो आप अपने अकॉर्डिंग इनको यूज़ कर सकते हैं। आगे फ्रेंड्स हमने अब फिर एक सर्कल लेना है, तो इधर मेरे पास एक पीस फटे हुए मतलब कुर्ती का है, तो इसके इसको हमने सर्कल में फिर लेना है। है सेम प्रोसेस ही सर्कल का, कोई भी प्लेट या थाली रखकर इस तरह कर लेंगे, बट ये हम कोई और चीज़ बनाने जा रहे हैं। तो ठीक है जी, आप देखते रहिए। अब हमने इधर शॉपिंग बैग का भी एक सर्कल सेम ही हमने सर्कल लेने हैं दो। तो ये देखिए एक है पैंट का कपड़ा, तो ये देखिए काफ़ी मजबूत होता है। तो आपके पास ज़रूरी नहीं है हमने पैंट का ही कपड़ा लेना है, जो भी फटे पुराने कपड़े हों, तकिए की खोली हो, कुछ भी हो, शर्ट हो, जेंट्स हो, लेडीज़ हो, तो आप इस तरह यूज़ कर सकते हैं। तो हमने जी अब इधर मशीन की तरफ आ जाते हैं। हमारा दूसरा तो हमने दोनों पार्ट को अटैच कर दिया है और अब ऊपर की कन्नी या तो आप शॉपिंग बैग की काट कर लगा सकते हैं। काफ़ी घर में शॉपिंग बैग होते हैं या कपड़े की डेढ़ या दो इंच की पट्टी काटिए और उसको इस तरह राउंड राउंड करते हुए पूरे राउंड को कंप्लीट कर लीजिए। तो ये जी बस पूरा राउंड मैंने कंप्लीट कर दिया है, ये देखिए। और ये हमारा सर्कल में एक चीज़ बनकर रेडी हो गई है, ये देखिए। तो ये है जी अंदर जैसे चपाती बॉक्स के रखने के लिए रोटियाँ गर्म रहती हैं तो ये हमने, हम इसके अंदर फोम भी लगा सकते हैं। आप चाहो तो इसमें फोम लगाकर टोटल थ्री पीस का ये पीस बना सकते हो, बट हमने शॉपिंग बैग लगाया है और पैंट का जो कपड़ा था मोटा काफ़ी वो लगाया है। तो इस तरह अगर हम चपाती बॉक्स में ये चीज़ लगाते हैं तो पौना टाइप ये हमारी यूज़ होती है और हम रोटियां हमारी ये गर्म पड़ी रहती है। ठीक है जी। तो फ्रेंड्स बताना ये वाला आइडिया आपको कैसा लगा। आगे बढ़ते हैं। तो तो फ्रेंड्स सर्कल बनाना काफ़ी इजी है, बस सेम प्रोसेस से हम सर्कल बना देंगे और दोनों पार्ट को हम इस तरह अटैच कर देंगे जी। और ये देखिए अब ऊपर से हम वही जैसे हमने पहले में किया था, डेढ़ इंच की पट्टी लेनी है और कॉर्नर को बस इस तरह हम पट्टी लगाकर फिनिश कर देंगे। तो पूरा राउंड हमारा फिनिश हो जाएगा जी और ये हमारी इस तरह सर्कल में चीज़ रेडी हो जाएगी। तो ये बस इसको थोड़ा सा करने के बाद मैं आपको आगे का प्रोसेस बताती हूँ। तो इस तरह हमारा सर्कल कंप्लीट हो गया। अब हमने इसको हाफ सर्कल में दो पार्ट में डिवाइड करना है जी। तो सेंटर में से बस कट लगाएंगे और इस तरह कर देंगे। और अब हमारा देखिए दोनों साइड कपड़ा हो गया, बीच में हमने शॉपिंग बैग डाल दिया। तो ये हमारे टोटल थ्री पीस हो गए। आप अंदर फोम भी डाल सकते हैं। अब हमने इस तरह फिर फोल्ड करना है और इसको आ, सील देना है, साइडों साइडों से सील देंगे। ये देखिए दोनों को ही ऐसे करना है। सीलने के बाद हम इसको आ, बस जी सीधा करेंगे। तो ये हमारा कोन की शेप में कुछ इस तरह का देखिए बन जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये एक चीज़ किचन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे हमारी कढ़ाइयाँ वगैरह गर्म होती हैं, उनके हैंडल नहीं लगे होते, तो ये उनको पकड़ने के लिए बहुत ही अच्छी हमारी एक चीज़ बन जाती है। तो इस तरह की दो या चार आपके पास होनी चाहिए। कई बार हमारे भगोनों के चाय वाले फ्राई पैन वगैरह के डंडे पीछे से निकले होते हैं, तो उस तरह ये चीज़ें काफ़ी बेनिफिट करती है। तो इस तरह की फ्रेंड्स देखिए छोटी छोटी कतरन से लेफ़्ट क्लोथ से आप बना सकते हैं।
आगे जी इस तरह जी देखिए मैंने काफ़ी फ्रिज के लिए भी बना रखी हैं। तो इस तरह सर्कल में बनाना काफ़ी इजी है। जैसे फ्रिज वगैरह में हमारे भगोने वगैरह नीचे से गंदे होते हैं, सब्जियां वगैरह के होते हैं, तो हमारे फ्रिज के मैट है या फ्रिज है ख़राब नहीं होगा। आप इस तरह दो या चार, देखिए मैंने फटी हुई तकिए की खोली से ये दो बनाए हुए हैं और ये सारे ही मैंने लेफ़्ट क्लोथ से बनाए हुए हैं। इस तरह मैंने चार पांच फ्रिज के लिए बना रखे हैं ऑर्गेनाइज़र, ताकि हमारा फ्रिज है वो ख़राब नहीं होता और ये चीज़ें वॉशेबल है, हम इनको वॉश कर सकते हैं, तेल या घी के दाग लग जाते हैं। तो आगे फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। इधर मेरे पास ना छोटी छोटी पट्टियाँ सी हैं जो कि इनका कोई नाप नहीं है। तो ये दो छोटी छोटी बची हुई पट्टियाँ हैं पुरानी चद्दर की फटी हुई, तो इनको हम जोड़कर एक थोड़ा सा बड़ा पीस कर लेते हैं। ठीक है जी। अब इनको इनके बीच में हम डालेंगे छोटी सी एक पट्टी और इनके नाप की ही, तो वो आटा चावल की थैली की पट्टी डालेंगे। तो इस तरह आज ना मैंने आपके साथ सारी वीडियो में हम बचे हुए छोटे छोटे पीस का ही यूज़ करेंगे। तो ये अंदर डालकर और बस जी हम स्टिच कर देंगे। फ्रेंड्स आटा चावल की थैली अंदर डालने से कोई भी ऑर्गेनाइज़र या चीज़ में कड़कपन आता है, वो चीज़ हमारी बहुत अच्छी बनती है, काफ़ी मजबूत बनती है और सालों साल चलती है। तो इस तरह जी बंद कर दिया चारों तरफ से हमने आटा चावल की थैली डालकर। तो ये देखिए अब हमने जी वालकेनो के दो पीस लेने हैं छोटे छोटे, मैंने कट कर लिए हैं। तो ये हम आमने सामने दो वालकेनो के छोटे छोटे पीस हैं वो हम मशीन से इधर स्टिच कर देंगे। ऊपर ऊपर काफ़ी इजी है लगाने। ठीक है जी। तो ये इस तरह की एक पट्टी सी हमारी बन गई है। तो ये दूसरा पीस भी मैं अटैच कर दूं, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि ये हमारे चीज़ें किस काम के लिए बनी हैं। तो देखिए जी ये बस हमारी अटैच हो चुकी है, काफ़ी इजी है वालकेनो को लगाना। और ये फ्रेंड्स देख देखिए जैसे प्रेस की तार है हमारी घर में ऐसे बिखरी पड़ी रहती है, देखिए नीचे आती रहती है पैरों में, है ना। तो इसको इस तरह इकट्ठा करना है और इस तरह हम देखिए इस पट्टी को अंदर से निकाल कर और इस तरह वालकेनो को चेपी को बंद कर देंगे। तो इस तरह जी हमारी तार ना तो पैरों में आएगी, है ना। पैरों में तार आती है, कई बारी करंट आ जाता है, तार की खिंच पड़ जाती है, तार में डेंट पड़ जाते हैं, तो अक्सर ही हर किसी के साथ यही होता है। तो ये देखिए जी बस जब ज़रूरत होगी तो ये चेपी उतार कर हम यूज़ कर लेंगे, नहीं तो हम इस तरह प्रेस को रख देंगे और देखने में भी अच्छा लग रहा है। आगे फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो इधर भी छोटा सा पीस लिया है मैंने आटा चावल की थैली का, तो इसमें से हमने हाफ सर्कल कट करना है। तो सर्कल इस तरह हमने अंदर डालनी है, एक आटा चावल की थैली होगी और एक हमारा चद्दर का पीस हो गया। तो यहाँ पे हमने टोटल दो पीस लेने हैं। तो ये हाफ सर्कल लिया है और इस तरह चद्दर को तो साथ दोनों को हम अटैच कर देंगे। और ये थोड़ी सी चद्दर एक्स्ट्रा लग रही है जो आपको, तो इसको हम जब सीलने के बाद इसको हम एक्स्ट्रा एजिस को निकाल देंगे। तो इस तरह जी यहाँ पे हमने ये वाला ऑर्गेनाइज़र बनाने के लिए टोटल दो पीस लेने हैं। एक लेना है हाफ सर्कल और दूसरा हमने लेना है स्क्वायर साइज का, सॉरी रिक्टेंगल साइज का एक पीस। रिक्टेंगल साइज का जिसमें दो साइड्स बराबर हों, ज़्यादा हों और दो साइडें कम हो। तो इस तरह के दो पीस हमने पहले रेडी करने हैं। तो ये देखिए जी एक्स्ट्रा है वो हम निकाल देते हैं और ये हमारा हाफ सर्कल का एक पीस रेडी हो गया। बस इसी तरह ही हमने ये स्क्वायर वाला रिक्टेंगल वाला पीस रेडी करना है। ये देखिए, तो इसके थोड़ा सा एक साइड पहले ही कपड़ा सा एक साइड लगा हुआ था, तो ये हम पीछे की साइड रख लेंगे। और ये हो गए जी टोटल हमारे दो पीस रेडी। अब जी हमने एक इसकी कन्नी बना देंगे साइडों में, तो वो ही बस कोई भी कपड़े को डेढ़ इंच की पट्टी सी काट कर एक या डेढ़ इंच की, और इस तरह कन्नी से हम इसको फिनिश कर देंगे। तो ये दोनों हमारे पीस है बनकर रेडी हो गए हैं। अब हमने एक बड़ा पीस लेना है और बड़ी आटा चावल की थैली एक हाफ ले ली है मैंने। तो ये देखिए जी, अब इसके ऊपर भी हम कोई चद्दर का पीस है, कोई बचा हुआ पड़ा है हमारे पास, तो हम वो लगा देंगे। और उसके ऊपर हमने ये इन दोनों को अटैच करना है। तो सिंपल ही एक हमने मैट टाइप सा बनाना है, आ, उसके ऊपर हमने इनको अटैच कर देना है। तो इस तरह साइड साइड से बस अटैच करेंगे और थोड़ा सा नीचे की तरफ से बाद में स्टिच करेंगे और इसको थोड़ा सा ऊपर से इस तरह फोल्ड करेंगे, फिर हम दूसरी स्टिचिंग इसकी लगाएंगे। तो काफ़ी इजी है जी। और इस तरह ही बस जी हम हाफ सर्कल को इसके साथ ही बस मशीन से अटैच कर देंगे। बहुत ज़्यादा इजी है। तो ये हमारा बहुत ही ज़्यादा सुंदर और टिकाऊ एक किचन का ऑर्गेनाइज़र बन जाएगा जी। और ये देखिए, बस फटाफट से मैं इसका राउंड भी कंप्लीट कर देती हूँ। हाफ सर्कल भी कम हम कुछ इस तरह बस अटैच कर देंगे। तो ये हमारा अटैच हो जाएगा जी। जल्दी से राउंड कंप्लीट। बस इसको भी हमने थोड़ा सा आगे से इस तरह उभार कर भी, ताकि कोई चीज़ इसमें डालें हम वो आ जाए, तो इस तरह हम इसको अटैच करेंगे। तो ये दोनों हमारे अटैच हो चुके हैं।
तो ये देखिए जी, इस तरह पॉकेट टाइप सी एक बन गई है दोनों में ही। और अब हम ऊपर की तरफ़ एक हैंगर लगाएँगे, काफ़ी मज़बूत वाला मैं हैंगर लूँगी यहाँ पे। और नीचे का जो बेस है वो भी काफ़ी मज़बूत बना हुआ है। तो इसको इस तरह कुछ हम हैंग करेंगे किचन में। तो ये हैंगर है, वो इस इधर ऊपर सुई धागे से ही हम बड़ी वाली सुई लेंगे और मोटे वाला धागा या आप मशीन से भी कर सकते हो, जैसे आपको इजी लगे तो ये हम कर देंगे। ठीक है जी? तो इस तरह का ये बन जाएगा और मैं इसको हैंग कर कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए जी, किचन में हैंग कर दिया है साइड में। तो ये हमारा चकले बेलन का जी चकला बेलन का एक ऑर्गेनाइज़र बन जाता है ज़ीरो कॉस्ट में। देखिए कितना बढ़िया। तो इस तरह हमारे ये ना कोई डस्ट गिरती है, ना कुछ और। तो इस तरह का ऑर्गेनाइज़र आप बना सकते हैं। उम्मीद है जी आपको आज के आइडिया अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक करना, शेयर।